Hello and welcome to Astronomics and this is Sundeep Kochar. Abhi to raat baaki hai, zara si baat baaki hai, zara sa aur thehar jaao, अभी मुलाकात बाकी है। क्या बात है। बिल्कुल ये ये बदलते वक्त के हिसाब से मैं बदलती हुई लाइनें लिखता रहता हूँ और आपको लगता है कि शायरी का मौसम क्यों बन जाता है यहाँ पर, क्योंकि ये शायराना माहौल बनाना पड़ता है, क्योंकि शायरी is nothing but your life, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में आसपास जो घटता है वो हम लोग सोचते हैं और उसको you know कवि को क्या चाहिए, एक कविता। <laughs> अब तो कविता की शादी हो गई, वो अलग बात है। तो what I am saying is you know कि अभी मुलाकात बाकी है, इंसान को गिव अप नहीं करना चाहिए क्योंकि अभी रात बाकी है। वक्त जो है वो गुजरता नहीं है, वक्त हमारा जो है वो डिफ़िकल्ट हो जाता है और वो वो गुजरना मुश्किल हो जाता है। तो मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ कि इंसान को गिव अप नहीं करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपने तमाम उम्र निकाल दी कुछ करने के लिए और ये उम्र गुजर गई बिना कुछ करे, तो मेरे ख्याल से it is not like that, क्योंकि हर इंसान का एक वक्त आता है। अटल बिहारी वाजपेयी साहब प्रधानमंत्री बने जब चलने में दिक्कत आने लगी, या नरसिम्हा राव साहब प्रधानमंत्री तब बने जब उन्होंने you know सोचना ही बंद कर दिया, वो भूल गए कि वो पॉलिटिक्स में है। तो कोई भी इंसान हो, किसी भी लेवल का हो, कितने लोग हैं जो you know जब लगता है कि अब रिटायर हो जाएंगे, अनिल कुंबले कैप्टन बने कब, जब वो रिटायर होने वाले थे। तो what I am saying is you know time का कोई भरोसा नहीं है, कब छप्पर फटे और कब इंसान की बरसात हो, ये बताना बहुत मुश्किल है। और मकान कच्चा है या पक्का वो अब अलग बात है कि मतलब फटा है ये मेरा जो छप्पर ये अच्छे के लिए या बुरे के लिए, वो वक्त पे डिपेंड करता है कि वो अच्छा था कि बुरा, वो अलग बात है। तो what I am saying is कि one has to go with the flow और one has to have the positivity in mind, तो वो बहुत ज़रूरी है। लेकिन जैसा है कि हर इंसान जो है, हम लोग obviously we are all human beings and we are very emotional people, and sometime क्या होता है we tend to give up और sometime we tend to you know let go. तो ये एक अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये ज़िंदगी जो है वो टोटलिटी में जीनी चाहिए। आपको लगता है कि यार क्या लाइफ है उनकी, यार कितना हैपनिंग है, पार्टी में जाते हैं हर वीक, वो you know मज़े करते हैं ज़िंदगी के वो, और गाड़ी सबसे बड़ी है उनकी और घर भी देखो क्या आलीशान है उनका, तो वो आपको तकलीफ़ पहुंचा रहा है। लेकिन आपको ये नहीं पता है उनके घर में झांकने झांकने के बाद अगर आप देखें कि रिलेशनशिप बैंड बजी हुई है उनकी, हेल्थ के इश्यूज़ बने हुए हैं उनके, बच्चों का कोई ठिकाना नहीं। तो what I am saying is कि you have to सी कि ये जो हमारी ज़िंदगी है ये खुश है आपके हिसाब से या in totality. Only God knows the best. उनको मालूम है कि आपके लिए क्या सही है और क्या गलत। आप उनसे शादी करना चाहते थे, उससे आपकी नहीं हुई, आप डिप्रेस हो गए, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि जिससे उनकी शादी हुई वो कहीं के नहीं रहे। <laughs> <laughs> तो ऐसे में क्या करना चाहिए कि give your best, leave him the rest. ये आपको अनप्रैक्टिकल लग सकता है, you know कि अगर सब कुछ छोड़ देंगे तो हम क्या करेंगे। अरे भाई साहब, अगर सब कुछ आप ही कर लोगे तो फिर ऊपर वाला क्या करेगा? कुछ तो चीज़ें छोड़ देनी चाहिए हमें ऊपर वाले के लिए भी। तो this is something which is very important. Delegation of power कहते हैं मैनेजमेंट की भाषा में, यानी you have to leave things to for others और टू अदर्स और व्हाटएवर it is. तो ऐसे में ऊपर वाले का एक कनेक्शन आपके साथ होना चाहिए। Spirituality is the key and people who are spiritual they will never complain about anything in life, they will always feel happy, they will always feel good. और जिस इंसान ने इस चीज़ को समझ लिया, क्योंकि लगता है कि यार ऊपर वाला क्या करेगा, हम ही को तो करना है, नहीं भाई साहब, अगर आपको साइंस को अभी तक ये अंदाज़ा नहीं लग पाया है कि what is science, God, particle, कभी कुछ ना कुछ वो बोलते रहते हैं और उनको अभी तक नहीं पता है, you know ये पूरा जो ब्रह्मांड है ये कौन चला रहा है पता नहीं, सारे प्लैनेट जो सन के आसपास जो घूम रहे हैं वो उसे कौन घुमा रहा है पता ही नहीं। पुल और ये ग्रेविटेशन पुल और फोर्सेस हैं, एक बार भी अगर ग्रेविटेशन छुट्टी पे चला गया तो हम सबकी छुट्टी हो जाएगी। <laughs> तो ये कौन बताएगा? तो if anything can not be proved doesn't means it doesn't exist, you know. तो एग्जिस्टेंस को समझना बहुत ज़रूरी है, खुद के एक्सेंसेस को जानना बहुत ज़रूरी है और इस ज़िंदगी को समझ के सही तरीके से हैप्पी होते हुए चलना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो इसी कंप्लेंट में, इसी ग्रिबिंग में, इसी you know जद्दोजहद में आपकी ज़िंदगी निकल जाएगी और फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे और फिर कभी ज़िंदगी गुजर जाती है, कभी हम गुजर जाते हैं। मैंने लिखा था। एनीवेज, तो ये बातें हैं जो ज़िंदगी की कहानी पहले ही लिखी जा चुकी है। तो just follow the track with a positive approach and believe me you will feel good about it. अब हम शुरू करते हैं राशि के सिलसिले को और देखते हैं कि आज की राशि, आने वाला वीक किस राशि को कितना फील गुड फैक्टर करा रहा है। एरीज की शुरुआत हो रही है हमेशा की तरह, and Aries are feeling good, happy, positive, lucky and I think रुतबा बढ़ रहा है आपका भाई साहब, ये बहुत अच्छी बात है। और मुझे ये भी लग रहा है भाई साहब कि भाभी जी के आने की भी संभावना बढ़ रही है, यानी <laughs> अगर आप शादी करना चाहते हैं तो उसका भी वक्त चल रहा है, तो प्रपोज कर दीजिए, इजहार कर दीजिए, इकरार यकीनन हो जाएगा। इन्वेस्टमेंट में अगर आप मोहब्बत करना चाहते हैं इन्वेस्टमेंट के साथ तो पीएसयू से फ़ायदा हो सकता है, बैंकिंग से हो सकता है, पावर से भी हो सकता है आपका। वृषभ राशि यानी टॉरस, टॉरियंस की शुरुआत हो रही है मोहब्बत करने के साथ, अपने संबंधों को बनाने के साथ, पड़ोसियों के साथ एक्चुअली अपना एनवायरनमेंट क्रिएट करिए, अपने कलीग के साथ अपने संबंधों को बेहतर बनाइए, सिनर्जी क्रिएट करिए, तो आपका माहौल और खुशनुमा हो जाएगा। नहीं तो वक्त वही है जो गुजर जाता है अकेले चलते हुए, नहीं तो कारवां अगर बन जाए तो ज़िंदगी और आसान हो जाए। बन गया शेर, शायद अभी बनाया मैंने। एनीवेज, दूसरी बात मैं कह रहा हूँ कि आप भी शेयर कर सकते हैं अपनी उन बातों को कि आप प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं तो उसका वक्त चल रहा है। कुछ ऐसे ख्यालात आपके मन में हैं वो मत शेयर करिए, क्योंकि वो मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, उन पर थोड़ा सा आपको लगाम लगाने की ज़रूरत है। इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो auto sector, telecom, FMCG can be a good option.
मिथुन राशि यानी जेमिनाई। जेमिनाई की शुरुआत हो रही है अपने फाइनेंशियल चेक के साथ, गलतियों को सुधारने के साथ। तो जो चीज़ें आपसे हुई थी पिछले दिनों, उन पे थोड़ा सा आपको एक बार नज़र अगर दौड़ा लेंगे आप तो नज़रअंदाज नहीं होंगी वो चीज़ें जो आपको कहीं फंसाने की चेष्टा कर सकती हैं आने वाले भविष्य में। हिंदी में कह रहा हूँ मैं आपको। एंड दूसरी बात यह है कि this a time you would be awarded, rewarded, anything which is beautiful and best you may get it. And I think this will be a time when you will feel all good all around. Investment करिए आप कमोडिटीज़ में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, फार्मा में। कर्क राशि यानी Cancer. Cancerian are feeling so good for a change. ये एक अच्छा चेंज आ गया है क्योंकि बहुत स्ट्रेस ले रहे थे आप पिछले कुछ दिनों से, समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार ये मेरे साथ क्यों हो रहा है। मुझे लग रहा है कि अब आप जो होगा वो भी आपके साथ अच्छा होगा। ये बहुत अच्छी बात है। You know, किसी ने कहा था कि you know मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, क्यों होता है मेरे साथ ऐसा? तो किसी ने बताया था कि भाई साहब जब आपको ओलंपिक मेडल मिला था तब आपने कहा था ऊपर वाले से कि आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों होता है। तो अगर मुझे किसी को कैंसर हो गया था या I think AIDS हो गया था, I forgot the real story, तो वो उसने ये बात बहुत अच्छी कही थी, वाई मी? तो why me in every circumstances, you know there is a reason, तो you need to accept it. At the same time you could be getting some kind of promotion unexpectedly, that's a good news, and I think you will be doing something significant related to your career as well. Investment कर सकते हैं आप ऑटो सेक्टर में, पावर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, and even commodities can be a good option. Long term के हिसाब से एक्सपर्ट की सलाह लेते रहिए। और अब हमारे साथ जुड़ चुके हैं सीमा जी, जिनकी डेट ऑफ बर्थ है sixteen of July 1967, time of birth is 7:10 in the morning. Seema ji, welcome to the show. क्या जानना चाहती हैं आप?
Thank you. मैं ये जानना चाहती हूँ लास्ट फाइव ईयर्स से मेरे हस्बैंड मेरे साथ में नहीं हैं and what is my future.
अ, जी मैं कुछ सवाल के जवाब आपसे चाहूँगा सीमा जी।
हाँ जी।
जी पहला सवाल मैं यही कह सकता हूँ कि you know जब से आप छोटी छोटी बच्ची जब से हैं, जब से आपको याद है, होश संभाला है आपको, एक चीज़ जो आपको कभी नहीं मिलती है and that is mental peace, am I right?
हाँ जी।
वही आपकी प्रायोरिटी है और वही नदारद है।
हाँ जी।
दूसरी बात, I think you are a person who has lot of understanding about everything, मतलब आपको किसी के किसी भी चीज़ के बारे में आपसे डिस्कशन किया जा सकता है, am I right?
हाँ जी। हाँ जी।
Third is I think you will keep on learning. आपको इंटरेस्ट है एस्ट्रोलॉजी सीखने में?
हाँ जी।
क्योंकि मुझे लगता है कि आप एस्ट्रोलॉजी, रेकी, टैरो ये सब सीख गई होंगी।
हाँ जी।
Very good. लेकिन एक चीज़ जो आपको एस्ट्रोलॉजी सीखने के बाद आपको नहीं लगता कि आ, कभी ज़िंदगी मुश्किल है और कभी मुश्किल में है ज़िंदगी, यानी कुछ चीज़ें आपकी वजह से भी मुश्किल में मुश्किल हो गई थी, एम आई राइट?
बिल्कुल।
हाँ जी।
पहली बात, जैसे you keep on analysing lot of things. Secondly, कोई भी गलत बात आपको बर्दाश्त नहीं होती है।
हाँ जी।
Thirdly, you are so sensitive और उसके बाद आप रिएक्ट करती हैं, एम आई राइट?
हाँ जी, बिल्कुल।
छोटी छोटी बातों में अटक जाती थी आप, अब आप बड़ी हो गई हैं, वो अलग बात है। तो ये सारी चीज़ें किसके अगेंस्ट चली गई?
हाँ जी, हाँ जी।
आपके अगेंस्ट चलेंगी, एम आई राइट?
हाँ जी।
यानी दिल से आप बुरी नहीं थी, लेकिन आपका जो केयर था, जो आपका इमोशन था, वो सही तरीके से प्रोजेक्ट नहीं हुआ और हस्बैंड आपको समझ नहीं पाए, एम आई राइट?
हाँ जी।
तो तमाम सबूतों और गवाहों के मद्देनज़र सीमा जी, ये सितारे इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि जो भी सिचुएशन वहाँ पे अराइज हुई थी, it was just because of you know emotion, uh, imbalance की वजह से थी। लेकिन अब मैं कह सकता हूं कि अच्छा ये बताइए सीमा जी, एक, uh, थोड़ा सा पर्सनल है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, क्या शादी से पहले कोई, uh, दो प्रपोजल ऐसे आए थे जो मटेरियलाइज नहीं हुए थे?
हाँ जी।
मतलब is he your third, uh, third person in your life?
आ, नहीं नहीं नहीं, he is the first person only.
नहीं नहीं, थर्ड पर्सन मतलब पर्सन की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे कहीं कोई जान पहचान बात बढ़ी नहीं हुई या स्कूल कॉलेज में कोई, अ, ठीक लग रहा था, मतलब what I am saying is कि दो लोग नहीं, मतलब दो लोगों से, अ, आपका शादी नहीं हुई।
आ, नहीं, ऐसा तो पता नहीं, प्रपोजल्स आते थे, बात कहीं बनती नहीं थी।
ये हाँ, थोड़ा सा देखिए, मैं समझ रहा हूँ कि पब्लिकली मैं क्या पूछ रहा हूँ, ये अजीब सी बात है, लेकिन what I am saying is you know अगर ये if your husband is a third person जिसका रिश्ता आया और पक्का हो गया, ऐसे समझ लीजिए, तो मुझे नहीं लगता कि रिश्ता कभी टूटने वाला है।
हाँ जी। हाँ जी।
थोड़ा सा अपने आप को बदलिए, आपका जो स्टेट ऑफ माइंड है टोटली इस समय डिप्रेशन में है, am I right?
हाँ जी।
But believe me things will change.
But he but he will be back और not?
थोड़ा Sorry,
He will be back और नॉट?
देखिए मैं तो ये ज़रूर कह सकता हूँ कि आप, आपका कोई कनेक्शन है, कोई टच में है उनसे कि नहीं है?
नहीं।
तो कोशिश नहीं करी आपने?
अम, नहीं, वो करना नहीं चाहते।
नहीं तो आप तो कोशिश करिए। देखिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपने जून, जून तक तो थोड़ा सा डिफिकल्ट फेज आपका चल रहा है, क्योंकि आपको पता है कि आपकी तुला राशि और जितने तुला राशि के लोग हैं वो इस समय almost they are into depressing state, right?
हाँ जी, हाँ जी।
But जून के बाद थिंग्स विल डेफिनेटली चेंज।
हाँ जी।
तो आप अपनी तरफ से अपना एफर्ट करते रहिए। जो हुआ था वो पहले हो गया, now you have grown up, astrology और ये रेकी और सब कुछ सीखने के बाद you have become a different person. लोग भी कहते होंगे सीमा जी आप बदल गई हैं, एम आई राइट?
हाँ जी।
तो I think forget about the past, पुरानी चीज़ों को डिलीट कर दीजिए एक नई शुरुआत के साथ। And if you are really willing to bring him back, then according to me it will definitely work and I think you should definitely take initiative. India के बाहर भी जाना चाहती थी आप, तो मुझे लगता है आप बाहर जाके सेटल भी हो सकती हैं।
हाँ जी।
तो कुछ ऐसा प्रोग्राम बनाइए जिससे चीज़ें बदल जाएं और पुरानी बातों को बिल्कुल भी छेड़िए मत। एक पर्ल और येलो सफायर शायद आपने पहना होगा,
आ, मैंने हाँ जी पन्ना पहना हुआ है और, अ, मोती।
पन्ना दशा की वजह से पहना है, पर पर्ल और येलो सफायर आपको ज़िंदगी भर सूट करेगा सीमा जी। तो I think positive approach के साथ गुरु आपके लगन में है, एक्सपेक्टिंग सेवेंथ हाउस, तो शादी तो ब्रेक नहीं होगी, लेकिन he will be able to come back. The blessings of God will always be there with you, but अपनी डिफरेंट और न्यू अप्रोच के साथ आगे बढ़िए and I think things should change. I wish you all the best Seema ji.
And, and, uh, and financially I won't be any problem?
No no, I don't think there will any problem because ये वर्स्ट फेज चल रहा है, लेकिन आगे का वक्त बहुत अच्छा है। You are, you are very मतलब you are very ambitious, आपको भी ज़िंदगी में कुछ बहुत बड़ा करना है, एम आई राइट?
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो मेरे ख्याल से आप ज़रूर करेंगी, as big as you know doing something, joining politics even, और कुछ बड़ा करना चाहती हैं। बहुत अच्छी हीलर हैं आप मेरे हिसाब से। Are you a healer?
Healer means
Heal मतलब किसी भी चीज़ को, किसी को मोटिवेट कर देती हैं, किसी को हील कर सकती हैं, मतलब पीपल, तो ये बहुत बड़ी बात है।
हाँ जी, yes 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 yes, हाँ जी, ये तो बिल्कुल healer या healing.
And I think you will get lot of जी।
And and one question also, मेरी डॉटर जो है वो हमेशा मतलब साथ में रहेगी, uh, मतलब उसका क्या फ्यूचर है?
देखिए वो तो डॉटर के हॉरोस्कोप से ही बता सकता हूँ, लेकिन क्योंकि आप ब्लेस्ड हैं तो don't worry, बच्चे जो हैं they will be very responsible and you will be leading a better life.
uh, वो।
I wish you all the best. और आप भी जानना चाहते हैं कि कौन से ऐसे एरियाज हैं जो आपको बेटर रिटर्न दे सकते हैं और कौन से वो दिन हैं या कौन से वो महीने हैं जिसमें आपके सपने पूरे होंगे, तो आप पहले हमें एसएमएस करिए, उठाइए अपना खुद का मोबाइल, टाइप कीजिए एल you see के लक, स्पेस दे दीजिए, छोटा सा स्पेस, उसके बाद अपना date of birth, time of birth and place of birth के साथ लिखिए अपना पूरा सवाल और भेज दीजिए 57575 पर। तो एक बार वक्त है ब्रेक का, और ब्रेक के बाद एक बार होगी आपसे फिर से मुलाकात। और अगर कहीं जाना है तो चले जाइए, क्योंकि हम हाजिर होते हैं आपके सामने एक बार फिर से जल्दी से बाकी बची हुई आठ राशियों के बारे में देंगे सभी सवालों के जवाब भी। हम यूँ गए और यूँ आए, आप देखते रहिए zee business, आपका फायदा। Welcome back after the break. तो ब्रेक में जाने से पहले हम लोग ज़िंदगी को जीने की कोशिश कर रहे थे, बेसिकली शो कर रहे थे, लेकिन उसमें बताने की कोशिश कर रहे थे कि किस ज़िंदगी को कैसे जिया जाए। कुछ लोग कहते हैं कि आप क्यों समझाएंगे भाई साहब, हमको तो सब पता है। देखिए पता तो सबको सबको होता है, और यहाँ पे शो में पहले दिन से मैंने सोच लिया था कि यहाँ ज्ञान नहीं बांटा जाएगा क्योंकि यहाँ सब ज्ञानी है। <laughs> लेकिन ये दोस्त जो है ये आपको अगर अवेयर कराता है, अगर आपको रियलाइज़ कराता है कि what is good and bad and you have to change according to the situation, तो हमारी ज़िंदगी थोड़ी सी और खूबसूरत या हैंडसम हो जाती है। सिंह राशि की बारी है, तो सिंह राशि के लोग आजकल तो आप भी बहुत हैंडसम लग रहे हैं भाई साहब, या भाभी जी बहुत ब्यूटीफुल लग रही हैं, वो अलग बात है। और मुझे लग रहा है कि वक्त आ गया है एक ब्यूटीफुल हाउस बनाने का, ये वक्त आ गया है कुछ चेंजेस का, हो सकता है कि ऑफिस में चेंजेस आ जाएं। ये वक्त है नई चीज़ों की शुरुआत करने का। You may be getting some kind of responsibilities, you need to accept it because ultimately it will prove to be an opportunity and that will be good for you. थोड़ा सा गुस्से पे कंट्रोल करिए, आपको गेन्स हो सकते हैं पीएसयू से, ऑयल एंड नेचुरल गैस से, and steel can be a good option. कन्या राशि यानी वर्गो, वर्गोस की शुरुआत होगी प्यार मोहब्बत के साथ।
पार्टी में शरीक होंगे आप, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन जाएंगे आप, वाहवाही होगी आपकी, चर्चे होंगे आपके, पर्चे भी बटेंगे आपके। तो ये एक बहुत अच्छा दौर आपका चल रहा है। तो कल कोई और था वो अलग बात है, आज आपकी बारी आ चुकी है, ये भी अच्छी बात है। और मुझे लगता है कि करियर में पॉजिटिव चेंजेस हैं। This is a time you will be upgrading lot of beautiful things around you. यानी वाइफ को छोड़ के सब कुछ बदलने वाला है। ऐसा खूबसूरत मौसम अभी बना हुआ है, तो उस मौसम में अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करने की कोशिश करिए। और यहाँ पे कोशिश की जा सकती है माइनिंग में, IT में, टेलीकॉम में एंड ऑटो सेक्टर में। तुला राशि की बारी आ गई और लिब्रन्स जो हैं वो कह रहे हैं कि आज वो करके ही दम लेंगे। बिल्कुल अच्छी बात है। देखिए ऐसा ही इंसान को करना चाहिए, you know बहुत जज्बा है और इंसान के अंदर अगर थोड़ा सा पॉजिटिव होता है अंदर जुनून, ऐसा शब्द मुझे ना जाने क्यों जा से याद आया, तो अच्छी बात है, वो बहुत ज़रूरी है। अगर जुनून हो तुम्हें किसी को चाहने का तो यकीनन वो चीज़ आपके साथ ज़रूर मिल जाती है या हो जाती है, तो अच्छी बात है। लैंड से फ़ायदा होगा आपको, ट्रेडिंग, बैंकिंग, फाइनेंस से गेन्स होंगे आपको। जो लोग मीडिया में हैं वो लग रहा है कि कुछ आज ब्रेक करने वाले हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ <laughs> और यहाँ पे गेन्स मिलने वाले हैं। मुझे लगता है आपको एग्रीकल्चर से, टेलीकॉम से, gold and silver can be a good option. वृश्चिक राशि की बारी है, Scorpions, and Scorpions are feeling good today because you need, you have understood the power of divinity, POD, power of divinity, very good. ये बहुत अच्छी बात है and that is giving you lot of insight, that is giving you lot of you know energy and that is so great. Your Mars is still in 10th house, giving you lot of positivity again. This is a time you could be getting an opportunity which comes once in one year, so I think this is a time to explore all of them. Gains करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं PSUs में, इंफ्रास्ट्रक्चर में एंड इवन एग्रीकल्चर में। लॉन्ग टर्म के हिसाब से एक्सपर्ट की सलाह लेते रहिए। और अब हमारे साथ जुड़ चुके हैं दीप कुमार, जिनकी डेट ऑफ बर्थ है twenty fifth August nineteen seventy one, time of birth is five thirty in the morning. Deep ji, स्वागत है आपका शो में। क्या जानना चाहते हैं आप?
अ, संदीप जी पहले तो नमस्कार कहना चाहूँगा। मेरी आपसे लास्ट बात हुई थी 2010 में, आ, तब आपने मेरे को बताया था 2013 तक मेरे को मेरे पे शनि की ढैया चलती रहेगी और उसके बाद ठीक होगा, पर अभी भी वैसे ही चल रहा है, कुछ परमानेंट जॉब कुछ नजर नहीं आ रही है कि जहाँ पे मैं खुश रहूं और आगे बढ़ सकूं।
जी। हम्म जी देखिए जी देखिए, मैंने कहा था कि ये जो दो ढाई साल थे आपके, इसमें आपकी बैंड बज जाएगी, तो वैसे ही सब माहौल आपका रहा और एक डिफ़िकल्ट दौर से गुजरे आप, राइट?
जी जी। जी हाँ।
तो आपने अब कितना तीन साल बाद फ़ोन किया ये?
जी हाँ।
देखिए फोर्टी वन फोर्टी टू के हो गए आप, राइट?
जी हाँ।
दीप कुमार जी। और देखिए गुरु की दशा आपकी एंड हो गई पंद्रह जुलाई को और शनि की महादशा शुरू हुई आपकी। अब शनि आपके हॉरोस्कोप में डुअल रोल प्ले करता है, वो सेवेंथ लॉर्ड है और वो आठवें घर का ही मालिक है, वो ग्यारहवें घर में द हाउस ऑफ गेन्स में प्लेस्ड है और नवांश में वो नीच का है।
जी। जी।
तो यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वो डिले से रिजल्ट देगा, थोड़ा सा एफर्ट आपको एक्स्ट्रा करने पड़ेंगे, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि वही Shani is expected by Guru forming a Rajyoga.
अच्छा।
Guru आपका पूरा कंट्रोल कर रहा है उस शनि को। और मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि नीसा नीच होने के बावजूद उसका नीच भंग हो गया है, तो चीज़ें डिले से मिलेंगी, थोड़ा तसल्ली रखिएगा। आप क्या है कि बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान हैं और बहुत ही क्लियर कट वाले इंसान हैं, मतलब बिना मैनिपुलेशन के ज़िंदगी को चलाने की कोशिश करते हैं, राइट? तो उसके वजह से क्या है, थोड़ा थोड़ा मुश्किल हो जाती है।
जी हाँ, जी हाँ, मेरे को बिल्कुल भी
और आजकल लोग कितने टैक्टफुल हैं, कितनी अपनी बातों को डिफरेंट तरीके से घुमा फिरा के कर लेते हैं जो आप नहीं कर पाते।
जी जी।
तो आप अपने आप को थोड़ा सा बदलिए दीप जी। मेरे हिसाब से अब वक्त आ गया है, जुलाई से पहले का वक्त बिल्कुल ठीक नहीं था, लेकिन अभी पिछले दो ढाई महीनों में जो चीज़ें बदली हैं, क्या इंडिया के बाहर भी सोच रहे हैं क्या आप?
जी हाँ, मैं क्योंकि लास्ट टाइम जब आपने बात की थी तो आपने बोला था बाहर के लिए भी ट्राई कर सकते हो, तो उसके लिए वो भी मैं ट्राई कर रहा हूँ, पर अभी तक कुछ फाइनल कुछ हो नहीं रहा है।
जी, क्योंकि हॉरोस्कोप अगर करेक्ट है तो मुझे लग रहा है कि संभावना है बहुत सारी कि आप बाहर जा सकते हैं, इंडिया के बाहर। कहाँ सोच रहे हैं मुझे पता नहीं, क्योंकि ग्लोबल रिसेशन की बैंड अभी तक बजी हुई है, यूएस में भी देखिए शटडाउन हुआ और सब कुछ, यूरोप में भी प्रॉब्लम आई, अभी भी चल रही है।
जी।
तो ऐसे में थोड़ा सा आपको ये एरिया ऑफ देखना बहुत ज़रूरी है कि वो यूएई है या कोई और।
जी। बेसिकली मैं मैंने होटल मैनेजमेंट किया हुआ है और मैं होटल इंडस्ट्री में हूँ।
तो ठीक है सर, होटल इंडस्ट्री तो चलती रहेगी, लोग घूमते रहेंगे और आई थिंक उसमें इतनी क्राइसिस नहीं है। तो I think you are the best person for that and I think you may be getting some opportunity any day in this particular year.
जी।
तो आपका वक्त जो है वो एक नया शुरू हुआ है, शनि जो है आपके चंद्रमा के नक्षत्र में है, तो आई थिंक uh, जो आपका लग्न लॉर्ड है, तो I think it will help you to do something good in life.
और पर पर ये मेरा कब तक ठीक हो जाएगा ये मैं जानना चाहता था।
So don't worry. एक पर्ल और येलो सफायर आप पहन के रखो दीप कुमार जी। जो सबसे डिफिकल्ट दौर था वो निकल गया है।
जी। जी।
पिछला दो ढाई साल चांद के ऊपर से शनि जा रहा था, गुरु में राहु की दशा थी, लेकिन अब कोई ऐसी दिक्कत आएगी नहीं। And I think by the grace of God you will be able to do good. तो have faith in God. I wish you all the best Deep. और आप भी जानना चाहते हैं कि कब मिलेगी आपको अपनी वो गेन्स उन सेक्टर से जो आपके लिए फेवरेबल हैं, और कब होंगे आपके वो सपने जो आप रात भर देखते रहते हैं जागते हुए, तो आप हमें एसएमएस करिए अपने खुद के मोबाइल से। टाइप कीजिए एल यू सी के लक, स्पेस देकर अपना date of birth, time of birth and place of birth के साथ लिखिए अपना सवाल और भेज दीजिए five seven five seven five पर। तो वक्त है आपसे एक और ब्रेक का, और ब्रेक के बाद एक और बार होगी आपसे तीसरी बार मुलाकात। तो अगर आपको जाना है तो लौट आइए, क्योंकि हम भी गए और यूं ही आए। हाँ, आप देखते रहिए zee business, आपका फायदा।
Welcome back after the break. तो ब्रेक में जाने से पहले आठ राशियों के बारे में बताया जाता है, कुछ सवालों के जवाब दिए जाते हैं और मुलाकात होती है हमारी, कुछ बातें होती हैं और कुछ जज्बात भी शेयर किए जाते हैं और पता चलता है कि आखिर जो मैं सोच रहा हूँ वो सही है कि नहीं। धनु राशि की बारी आ चुकी है और सैजिटेरियंस हमेशा सही सोचते हैं, लेकिन आज मैं कुछ एक सलाह आपको ऐसी देना चाहता हूँ कि एक ख्यालात मेरे मन में आ रहा है और मुझे लगता है वो ख्यालात कहीं मुझे वैसे तो काफ़िया हवालात से मिलता हुआ है, लेकिन मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ। मैं कहना चाह रहा हूँ कि ऐसा ना वो आपको फंसा दे। तो you need to check your desire which is very very important. At the same time you may be getting unexpected gains which is so beautiful, और ये बहुत अच्छी बात है। एंड ट्रेडिंग, बैंकिंग, फाइनेंस से ही कम्युनिकेशन से फ़ायदा होगा, तो this is the time you need to use it effectively. थोड़ा सा ह्यूमर अपनी ज़िंदगी में जोड़ें तो I think it will be good for you. जैसे मैंने किया था हवाला, that was a humour basically, so don't take it seriously. और सीरियसली अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं स्टील में, फार्मा में and even telecom can be a good option. मकर राशि यानी कैप्रिकॉन, कैप्रिकॉन की शुरुआत हो रही है ब्यूटीफुल, क्योंकि लोग आपको समझ गए हैं कि आप बहुत ब्यूटीफुल हैं या हैंडसम हैं, तो ये एक ऐसा वक्त आ गया है जिसमें आपकी पब्लिक इमेज बहुत ही ब्यूटीफुल होती चली जा रही है, तो ये भी एक अच्छी बात है। लोग आपके काम आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं लोग आपके साथ, गवर्नमेंट सोर्सेज से आपको फ़ायदा हो रहा है, बॉसेज आपको लाइक कर रहे हैं फॉर ए चेंज, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। तो I think this a time to explore, कुछ बड़ा करने का मन में जज्बा है वो भी पूरा हो जाएगा। गेन्स हो सकता है आपको एफएमसीजी से, कंज्यूमर ड्यूरेबल से, and even banking can be a good option. कुंभ राशि यानी एक्वेरियस, एक्वेरियस की शुरुआत हो रही है हैप्पीनेस के साथ, हेल्दी हेल्दी होने के साथ। हेल्थ का कोई इशू था तो I think you may find a good medication और at least do some meditation, that will be good for you. This is a time there could be some changes which you may not like it, but you need to accept it because ultimately it will prove to be good for you and luck would support you as well. Investment के पॉइंट ऑफ व्यू से I think IT, telecom and agriculture can be a good option. Mean राशि यानी पाइसियन, पाइसियन की शुरुआत हो रही है प्यार और मोहब्बत के साथ, और इजहार करेंगे आप, इकरार भी होगा, ये भी तो बहुत अच्छी बातें हैं। और अनमैरिड हैं आप तो बहुत बहुत अच्छी बात है। और मुझे लगता है कि फोकस थोड़ा सा बढ़ाना होगा, specially for student, because is a time to concentrate more on your studies and that will be good for you. Learn meditation, that will help you to become more focused, so I think that will be good and you may get lot of good things around you. Investment अगर गुड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं स्टील में, oil and natural gases, FMCG and auto sector can be a good option. Long term के हिसाब से एक्सपर्ट की सलाह लेते रहिए। और आप भी जानना चाहते हैं कि वो कौन से एरियाज हैं जो आपको ग्रेट रिटर्न दे सकते हैं और कब मिलेगी आपको अपनी मनचाही मंजिल, तो आप हमें एसएमएस करिए, उठा के अपना मोबाइल टाइप कीजिए एलयूसी के लक, स्पेस देकर अपना date of birth, time of birth and place of birth के साथ लिखिए अपना सवाल और भेज दीजिए five seven five seven five पर।
अब आप फेसबुक के जरिए भी हमसे जुड़ सकते हैं। आपको Astronomics zee biz के पेज को लॉग इन करना है, सवाल वहां पे पोस्ट करिए, लेकिन सवाल का जवाब तो इसी शो में देखने को मिलेगा। अब यह शो आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं यूट्यूब zee business के चैनल पर जाकर। जितनी बार चाहे उतनी बार उसको रिवाइंड करके देखें and you will find lot of answers related to your life. तो वक्त है आपसे विदा लेने का, दीजिए Sandeep Kochar को इजाज़त। अगले हफ्ते फिर होगी आपसे मुलाकात। रखिए अपना ख्याल। Good luck and God bless. देखते रहिए zee business, आपका फ़ायदा।